नमस्कार, विश्व विजेता के सबसे स्पेशल एडिशन के साथ मैं आपके साथ शगुन शर्मा और मेरे साथ है world champion captain Kapil Dev और वर्ल्ड फेमस क्रिकेट एक्सपर्ट और कमेंटेटर आकाश चोपड़ा। देखिए, अगले आधे घंटे होगी सिर्फ और सिर्फ T20 World Cup के महामुकाबले पर बात, लेकिन सबसे पहले आप सभी को बधाई क्योंकि 10 साल बाद आखिरकार वो घड़ी आ गई है जब टीम इंडिया ने टी20 विश्व कप के फाइनल में अपनी जगह बना ली है।
गायना में गरजा हिटमैन, धुआं धुआं इंग्लैंड, चौके छक्कों वाला एक्शन, rohit sharma best captain. अंग्रेजों का सिस्टम फेल जब सामने आए अक्षर पटेल। कानपुरिया फिरकी का जाल, बटलर की टीम का बुरा हाल। मैच विनिंग साझेदारी निभाई मिस्टर 360, नाम है स्काई। 29 जून आखिरी टक्कर, विश्व कप आ रहा है घर।
तो कपिल पाजी, 29 जून आखिरी टक्कर, विश्व कप घर आएगा। क्या लगता है आपको कि रोहित शर्मा ये विश्व कप घर लेकर आएंगे कि नहीं आएंगे?
देखिए, जिस तरह की क्रिकेट खेल रहे हैं इसमें कोई दो राय नहीं है कि, अ, टीम बहुत बेहतर है, लेकिन टी ट्वेंटी में कुछ कहना बहुत कठिन है। और, अ, जो आप आंकड़ों की बात करते हैं पुराने, उनका कोई मीनिंग नहीं है। ये नई जगह है, नया मैदान है, नई टीम है। अ, ये उस दिन कौन किस तरह खेलता है उसके ऊपर बहुत डिपेंड करता है। एक spell can change the game. एक बैट्समैन आता है दस गेंदों में तीस रन बना देता है तो इट कैन चेंज। सो ये जो इस फॉर्मेट की गेम है इस पे कहना बहुत मुश्किल है। हाँ, आप डिस्कस कर सकते हैं, ये कह सकते हैं कि इंडियन टीम बहुत बेहतर खेल रही है और इन कंडीशन में और भी बेहतर है। वो लग रहा है कि वो अपने, अपनी ही कंट्री में खेल रहे हैं, पिचेस ऐसी हैं, अ, माहौल ऐसा है, और क्या चाहिए एक टीम को।
देखिए, कैप्टन रोहित शर्मा और player of the match Axar Patel पर बात करने से पहले एक क्विक रिएक्शन ले लेते हैं आकाश चोपड़ा का। तो आकाश, भारत अब फाइनल में आ गया है और मुकाबला है पहली बार फाइनल में पहुंची South Africa के साथ और 29 जून को होने वाला है फाइनल मैच। तो भारत सबका फेवरेट है क्योंकि T20 World Cup के इतिहास में South Africa और भारत के बीच अगर आंकड़ों की बात करें तो 6 मैच टोटल हुए हैं, जिसमें से 4 भारत तो 2 South Africa ने जीते हैं। क्या लगता है आपको?
देखिए, मुकाबला बहुत अच्छा होगा मेरे विचार में, क्योंकि South Africa को अगर आप देखें तो भाग्य का साथ ज़रूर रहा है, लेकिन अनडिफीटेड है और जो अनडिफीटेड टीम होती है, क्लोज मैचेस लगातार जीतते आती है, तो फिर आपके अंदर एक वो विश्वास आ जाता है कि हम कहीं से भी जीत सकते हैं। तो साउथ अफ्रीकन टीम की एक तो ये मुझे लगती है बात बड़ी खास है। दूसरा, उनके पास फास्ट बॉलिंग जो यूनिट है, तीन चार फास्ट बॉलर हैं, सारे ऊंचे कद के हैं और बड़ा अच्छी जगह पे वो गेंदबाजी करते हैं। बल्लेबाजी का फॉर्म थोड़ा सा डगमगाया हुआ है, लेकिन बॉलिंग बहुत अच्छी है। और दूसरी तरफ हमारी भारतीय टीम बहुत अच्छे अंदाज में खेलें, बड़े कन्विंसिंग अंदाज में खेलें और South Africa की तरह हम भी अनडिफीटेड पहुंचे हैं फाइनल के पड़ाव तक। टीम बहुत अच्छी लगी है। अगर हम फास्ट बॉलर्स की बात करें तो वहाँ बुमराह बहुत आउटस्टैंडिंग रहे। स्पिन का हमारी जो तिकड़ी है वो अच्छे से काम कर रही है, जिसमें Kuldeep is the stand out bowler और कप्तान leading from the front, leading by example. मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ इस मुकाबले के लिए और हो सकता है जो ट्रॉफी का ड्राउट है, जो आईसीसी ट्रॉफी नहीं मिली है इतने समय से, वो इस बार आ जाए।
आप मुझसे दूर बैठे हैं, वरना मैं डेफिनेटली इस बात पर आपको मिठाई जरूर खिला देती। चलिए अगले सवाल पर पहुंचते हैं। बिंदास, दिलेर और निडर, फ्रंट से लीड करने वाला कमांडर। अब तो आप समझ गए होंगे कि हम बात कर रहे हैं टीम इंडिया के कैप्टन रोहित शर्मा की। एक कप्तान के तौर पर भी रोहित ने बहुत लंबी लकीर खींच दी है। अभी तक रोहित के खाते में कप्तान के तौर पर आईसीसी ट्रॉफी नहीं है, लेकिन अब वो इंतजार खत्म हो सकता है क्योंकि तकदीर भी उन्हीं का साथ देती है जो दिलेर होते हैं। सेमीफाइनल में रोहित शर्मा की दिलेर पारी की चर्चा हर जगह है, चारों ओर हो रही है। टीम इंडिया का कैप्टन इस वक्त टॉप ट्रेंडिंग है।
न रुकता है न झुकता है न करता है सरेंडर, रोहित शर्मा क्रिकेट का सबसे बड़ा हिटर।
और देखिए, रोहित शर्मा की जो बात है वो जो सबसे खास बात है वो ये कि आ, कहना एक बात होती है, करना बहुत अलग होता है। कथनी करनी में ना बहुत बार अंतर आ जाता है। और टू बी फेयर, जब 2022 का T20 World Cup हुआ था आ, तो वो सामने था, वो दिखा था कि कहा था कि हम बड़े आक्रामक अंदाज में खेलेंगे, पर खेले नहीं थे। लेकिन अगर आप 2023 का ओडीआई वर्ल्ड कप देखें या फिर 2024 का T20 World Cup देखें तो आप पाएंगे कि रोहित शर्मा ने कहा कि आप वो मत करो जो मैं कहता हूँ, आप वो करो जो मैं करता हूँ। तो करके दिखाया उन्होंने, वो वॉक द टॉक उन्होंने करी है कि अगर मैं मार रहा हूं और मारते हुए लगातार एक टीम की फिलॉसफी को जीने के चाहत में अगर मैं अपनी विकेट भी गंवा देता हूं तो मुझे इस बात का शौक नहीं है। तो अगर आप वो एग्जाम्पल सेट कर दें, वो टेम्पलेट सेट कर देना, तो फिर बाकी टीम साथ में फॉलो करना शुरू कर देती है। और इस वजह से रोहित शर्मा का जो योगदान है इस टीम में, ओडीआई का फाइनल, T20 World Cup का final, Rohit Sharma has led from the front.
इंग्लैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में बड़ी जीत के हीरो रहे खुद कप्तान रोहित शर्मा। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बड़ी पारी खेलने के बाद इंग्लैंड के खिलाफ भी रोहित शर्मा का बल्ला जोर से चला और उसके बाद हार्दिक पांड्या और रविंद्र जडेजा ने भी बहुत अच्छी पारियां खेली। सूर्यकुमार यादव ने मिडिल ओवर्स में टीम इंडिया को एक बड़ा टोटल बनाने में काफी ज्यादा मदद की। गेंदबाजी की अगर बात करें तो अक्षर पटेल ने इतनी बेहतरीन गेंदबाजी करी और जसप्रीत बुमराह का तो जितना बात करें उतना कम है।
फैंस को मैं बता दूं कि सेमीफाइनल की जीत के साथ रोहित शर्मा ने वो कर दिया है जो अब तक भारत के लिए कोई भी कप्तान नहीं कर पाया है।
एक साल के भीतर भारत आईसीसी का तीसरा फाइनल खेलने जा रहा है। वेल, रोहित शर्मा की बैटिंग और कप्तानी पर अगर कोई सबसे सटीक कमेंट कर सकता है तो वो है इंडिया के best captain for ever Kapil पाजी।
मैं क्या कर सकता हूँ, इतनी बेहतरीन कैप्टनसी कर रहे हैं और उससे ज़्यादा टीम को पकड़ के रखा है। सबसे ज़्यादा कैप्टन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है टीम को एकजुट बना के रखें, और अगर वो कर लेते हैं तो वो आ, सोने पे सुहागा होते हैं। तो मैं ये कहूँगा कि रोहित बड़े शांत हैं, ज़्यादा जोशीले नहीं हैं। जैसे आप धोनी को देखो बड़े क्वाइट थे, विराट आए तो बड़े जोशीले थे, और आ, शायद रोहित बड़े काम हैं, वो अंडरस्टैंड करते हैं प्लेयर की क्या ज़रूरत है, क्या उनको चाहिए। एंड वो सबसे बड़ी बात है जिस तरह की उन्होंने बैटिंग इस वर्ल्ड कप में की, शायद पिछले दस साल में इस तरह की बैटिंग नहीं की, निडर और ओपन विद दैट कि हम इसी तरह क्रिकेट खेलना चाहते हैं।
नहीं।
Hats off to the team, thought process is so good.
चलिए पाजी, अब मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहती हूँ, तस्वीर दिखाइए। ये देखिए, रोहित शर्मा सेमीफाइनल जीतने के बाद बहुत इमोशनल हो गए। आपके कमेंट्स इस पर?
देखिए देखिए स्पोर्ट्स में जो होते हैं वैसे ही बहुत इमोशनल होते हैं, इसलिए जब उनके रिएक्शन ग्राउंड पे कभी-कभी देखते हैं उनको फाइन भी हो जाते हैं, लेकिन अपने वो जो इमोशन है वो छुपा नहीं पाते। और अच्छा लगा, इमोशन होना कोई गलत बात नहीं है कि उनको इतनी खुशी हुई। और क्या चाहते हैं कि एक कैप्टन इन्वॉल्व है और उनकी पूरी टीम उसके साथ इन्वॉल्व है। दोनों सीनियर प्लेयर को देख के बहुत अच्छा लगा।
देखिए, रोहित शर्मा ने फाइनल से पहले फॉर्म के लिए जूझ रहे विराट कोहली को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। विराट ने वर्ल्ड क्लास प्लेयर ये कहा है, वो पंद्रह साल से ज्यादा से क्रिकेट खेल रहे हैं, इसलिए फॉर्म कोई रोड़ा नहीं है। विराट ने अपना बेस्ट फाइनल के लिए बचा कर रखा है।
उम्मीद करते हैं उम्मीद करते हैं कि वो फाइनल के लिए बचा के रखें। Will cross our finger because बहुत बड़ा है। सिर्फ उन्होंने टीम के लिए नहीं, देश को जिस तरह सर्व किया है। और लाइक हर जनरेशन में एक नया खिलाड़ी आता है। सुनील गावस्कर थे, राहुल द्रविड़ आया, वीरेंद्र सहवाग आया, अनिल कुंबले आया, युवराज आया। हर जनरेशन को एक नया हीरो चाहिए। और शायद पिछले पंद्रह साल से जो क्रिकेटर डोमिनेट कर रहा है तो उसकी तो तारीफ होनी चाहिए।
जी। जी। होनी चाहिए।
एक बैड पैच आता है, सबका आता है, कोई ऐसा दुनिया में खिलाड़ी नहीं है, चाहे वो डॉन ब्रैडमैन हो, सुनील गावस्कर हो, सचिन तेंदुलकर हो, विवियन रिचर्ड हो, आते हैं बैड पैच, बट हम एक्सपेक्ट करते हैं जो बड़ा खिलाड़ी होता है वो उस बैड पैच से कितनी जल्दी आता है।
जी।
अगर वो फाइनल में वापसी कर ले तो इससे बेहतर क्या हो सकता है।
और आप एज अ कैप्टन आपका ये ड्यूटी भी होती है कि अगर आपके कोई टीम प्लेयर थोड़े से उनका मनोबल नीचे हो रहा हो तो वो कुछ थोड़ा उनको बोलकर उनका मनोबल बढ़ाए। और मुझे ऐसा लग रहा है विराट कोहली बिकॉज पिछले कुछ समय से कुछ जितना उनको परफॉर्मेंस देना चाहिए था उस हिसाब से नहीं दे पा रहे हैं।
देखिए, इतने साल से उन्होंने खुद भी कप्तानी की है, उस जगह पर रह चुके हैं।
जी।
<clears throat> अब कप्तान रोहित की यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा समय अगर वो विराट के साथ स्पेंड कर सके, बिता सके, वो ज़्यादा होता है। अगर एक प्लेयर जो आपका इतना बड़ा प्लेयर है वो अगर रन नहीं बनाता, उसके साथ बैठ के चाय कॉफ़ी पी के खाना खा के थोड़ा सा कॉन्फिडेंस देना है। विराट कोहली को ज़रूरत नहीं है कि वो इस दौर से निकल चुके हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी कप्तान का हाथ अगर सर पे आ जाए, बड़े प्लेयर पे भी आए, तो उससे बहुत फ़र्क पड़ता है।
जी।
और मैं यही कहूँगा कि शायद ये दोनों प्लेयर बैठें और कहें, क्योंकि ये मौके दोबारा दोबारा नहीं आते।
नहीं आते।
आप चर्चा कर सकते हो, जब आप फाइनल में पहुंच जाते हो तो फिर अगली बार कब ऐसा मौका मिलेगा, आप फाइनल में आएंगे, बैठ के टीम को डिस्कस करनी चाहिए, क्योंकि ऐसा समय हर बार नहीं आता।
आकाश, मेरा सवाल आपसे ये है कि विराट कोहली का जो परफॉर्मेंस है वो इतना ग्रेट नहीं रहा है, तो हर बार वो जो अपना कमबैक है वो फाइनल के लिए रखते हैं, आपको क्या लगता है इस बार फाइनल में क्या वो गदर मचाएंगे?
देखिए, रात कितनी भी काली क्यों ना हो, वो रात के बाद एक सवेरा ज़रूर होता है और यही बात बचपन से खिलाड़ियों को समझाई जाती है, बतलाई जाती है और एक्सपीरियंस आपको सिखा भी देता है कि अगर ख़राब फॉर्म से आप गुजर रहे हैं तो फिर एक तरीका होता है कि मेरी फॉर्म अच्छी नहीं है, एक तरीका होता है कि हर पांचवी इनिंग के बाद तो मैं वैसे भी रन्स बनाता हूँ, तो हर ख़राब इनिंग्स जो है वो आपको अपनी सफलता के और करीब लेकर जा रही है।
जी।
और विराट कोहली का क्रिकेट का करियर ये आपको बताता है कि उन्हें आदत है कि अगर थोड़ा सा कुछ ड्राई पैच आ भी जाए, रनों का थोड़ा सूखा पड़ भी जाए, तो भी वो वहाँ से निकलना जानते हैं और बहुत बार निकले हैं, बहुत अच्छे अंदाज में निकले हैं। और अगर मंच बड़ा हो तो फिर आप अपने बड़े खिलाड़ियों की तरफ देखते हैं। इस टीम का सरपंच है विराट कोहली।
जी।
इस समय बिल्कुल सही बात है, टूर्नामेंट अच्छा नहीं रहा है और जितना हमें ये बात खल रही है उससे कई गुना ज़्यादा इस समय वो चिंतित भी हैं और थोड़े पीड़ित भी हैं।
अपसेट होंगे।
तो मुझे लगता है कि फाइनल मुकाबले में the best of Virat Kohli will come. सिर्फ एक मेरी कंडीशन है, कंडीशन यह है कि विराट कोहली अपने टेम्पलेट को थोड़ा सा बदल लें, थोड़ा सा अपने आप को समय दें, क्योंकि समय को समय दो तो समय बदल जाता है। कपिल पाजी ने बताया था मुझे ये बात, ये बात कोहली को अपने आप को बतानी होगी कि अगर 10-15 बॉलें वो एकदम तरीके से खेल जाएं पुराने वाले कोहली की तरह, तो रन्स बनाने से उनको कोई रोक नहीं सकता।
तो ये जब आपने टेम्पलेट की ये जो बात करी है कि उनको थोड़ा सा कंट्रोल अपने टेम्पलेट करने की ज़रूरत है, तो आपको क्या लगता है कि वो टेम्पलेट के साथ एग्जैक्टली क्या कर रहे हैं जो उनके अगेंस्ट जा रहा है?
देखिए, आप एक थॉट प्रोसेस होता है कि मैं इसी तरह क्रिकेट खेलूंगा, और जब आपके ठीक नहीं चल रही होती थोड़ा मॉडिफिकेशन करना बहुत ज़रूरी है।
जी।
अगर आप वो कर पाते हैं तो आपकी काबिलियत के ऊपर तो कोई डाउट नहीं है, सिर्फ रन नहीं बन रहे, इसलिए थोड़ा अपने आप को, जो आकाश कह रहे हैं, अपने आप को थोड़ा सा समय ज़्यादा दे दो। टी ट्वेंटी में ज़्यादा समय होता नहीं है, फिर भी अगर थोड़ा सा समय दे दें, क्योंकि ये ऐसा प्लेयर है जो डॉट बॉल कभी एक दो खेल भी लेते हैं तो इनके पास बड़े शॉट है, ये 150 के स्ट्राइक रेट को कभी भी पकड़ सकते हैं, तो इसलिए क्रीज पे रहना कभी-कभी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन उस नीड ऑफ द आवर्स क्या है उसके ऊपर चर्चा होनी चाहिए और टीम क्या चाहती है उस समय उसके ऊपर गौर करना चाहिए।